लोकसभा अध्यक्ष को लेकर आम सहमति बनाए जाने की तमाम कोशिशों पर फिलहाल पानी फिर चुका है। विपक्ष ने नॉमिनेशन की डेडलाइन से ठीक पहले कांग्रेस सांसद कोडिकुन्निल सुरेश को इंडिया ब्लॉक का उम्मीदवार घोषित किया है। कुछ ही देर बाद के सुरेश ने नामांकन पत्र भी दाखिल कर दिया। इससे पहले एनडीए की तरफ से बीजेपी सांसद ओम बिरला ने नॉमिनेशन किया। आपको बता दें कि दोपहर 12 बजे तक नॉमिनेशन के लिए अंतिम समय सीमा रखी गई है। आपको ये भी बता दें कि बहत्तर साल में तीसरी बार speaker को लेकर अब चुनाव होने जा रहे हैं और इससे पहले उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौहत्तर में भी speaker को लेकर चुनाव हुआ था। स्वतंत्र भारत में उन्नीस सौ बावन में पहली बार speaker को लेकर जीवी मावलंकर और शंकर शांताराम के बीच चुनावी मुकाबला हुआ था और उसके बाद उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था और अब दो हज़ार चौबीस में तीसरी बार चुनाव होने जा रहा है। अब तक पक्ष और विपक्ष के बीच सहमति से speaker बनता आया है। आपको बता दें कि इसी बीच इंडिया गठबंधन लगातार जो है वो एक तरह से एनडीए गठबंधन को चुनौती दे रहा है कि इस बार इंडिया गठबंधन क्रॉस वोटिंग से कहीं ना कहीं जो अपने उनके जो speaker जो उनके उनके जो प्रत्याशी खड़े हुए हैं के सुरेश, उनको जीत दर्ज करवा सकते हैं। लेकिन इस बार जिस प्रकार से आपको बता दें कि राजनाथ सिंह के साथ मीटिंग में कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल का कहना था कि कल आपने कहा था कि हम डिप्टी speaker को लेकर आपको बात करेंगे और आपको बताएंगे, लेकिन अभी तक आपने बताया नहीं। दरअसल speaker के नॉमिनेशन पेपर पर साइन करने के लिए राजनाथ सिंह ने के सी वेणुगोपाल को बुलाया था। डीएमके नेता टी आर बालू भी राजनाथ से मिलने पहुंचे थे और इन इसी सब के बीच जिस हिसाब से लगातार एक तरह से speaker पद को लेकर लगातार जद्दोजहद तेज हो रखी है, speaker पद को लेकर लेकर लगातार चर्चाएं तेज हैं कि आखिर ओम बिरला या फिर के सुरेश किसके नाम पर मोहर लगाई जाएगी और इंडिया गठबंधन आखिर ये पूरा मामला कैसे अपनी ओर कहीं ना कहीं एक तरह से घुमाता नजर आएगा। और वहीं सबसे बड़ी बात, जिस हिसाब से इंडिया गठबंधन इंडिया ब्लॉक का कहना है कि डिप्टी speaker का जो पद है वो इंडिया ब्लॉक को ही मिलना चाहिए, तभी speaker के पद के लिए इंडिया ब्लॉक जो है सहमति जताता नजर आएगा। फिलहाल अब देखना यह है कि आखिर कल जब इस पर चुनाव, इस पर मतदान होने जा रहे हैं, इस चुनाव पर कहीं ना कहीं मतदान होने जा रहे हैं, नाम कहीं ना कहीं नाम पर कहीं ना कहीं मोहर लगती दिखाई देगी, तो क्या इंडिया गठबंधन क्रॉस वोटिंग के जरिए पूरा मामला अपनी ओर पलटता नजर आएगा या नहीं।